हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं 16 से लेकर के 28 फरवरी तक के छत्तीसगढ़ के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पर। देखिए, आज जो हमारे करंट अफेयर का जो टॉपिक रहेगा, इसमें आपको सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन ज्यादा देखने के लिए मिलेंगे, डिटेलिंग वाला पोर्शन थोड़ा सा कम है। ऐसा नहीं कि हम डिटेलिंग वाले पोर्शन को कवर नहीं कर रहे, कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिसे टू द पॉइंट आपके एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाते हैं, तो उसमें ज्यादा डिटेलिंग करने की जरूरत नहीं है। हाँ, जहां डिटेलिंग होगा वहां आपको मैं पूरा थ्योरी उसका पोर्शन कवर कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ध्यान समझते हुए चलिएगा। हाल ही में प्रदेश के किस स्थान से 1700 साल पुरानी भगवान नरसिंह की योग मुद्रा प्रतिमा प्राप्त हुई है? ऑप्शन है आपका आरंग रायपुर, बी है डीपाडीह बलरामपुर, सी है महेशपुर सरगुजा और डी है पीथमपुर जांजगीर चांपा। तो ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्थल है आपका सिरपुर, ठीक है। सिरपुर के बाद दूसरा सबसे प्रमुख पुरातात्विक स्थल कौन सा है? वो है आपका आरंग, ठीक है। आरंग, जहां पे आज भी खुदाई के दौरान आए दिन आपको न्यूज में देखने के लिए मिलेगा कि कोई ना कोई प्रतिमा, कोई ना कोई आपकी मूर्तियां, कोई ना कोई सिक्के उस आरंग के किसी ना किसी क्षेत्र से मिलेंगे, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश में आपके इस आरंग रायपुर से 1700 साल पुरानी भगवान नरसिंह की योग मुद्रा प्रतिमा प्राप्त हुई है। ध्यान दीजिएगा, योग मुद्रा प्रतिमा की बात हो रही है। आरंग का एक गांव है जिसका नाम है आपको कुम्हारी गांव। कुम्हारी गांव में एक तालाब की खुदाई के दौरान भगवान नरसिंह की प्रतिमा प्राप्त हुई है, जो कि आपके लाल बलुआ पत्थर निर्मित है, लाल बलुआ पत्थर निर्मित है। और ये जो आपकी मूर्ति का जो टाइम पीरियड है, ये लगभग आपके चौथी से पांचवी सदी के आसपास की बताई जा रही है। भगवान नरसिंह की प्रतिमा के साथ साथ कुछ गुप्तकालीन बर्तन भी प्राप्त हुए हैं, मिट्टी के बने हुए बर्तन जिनका जिन्हें जो है आपके गुप्तकालीन परंपरा में निर्मित बताया जा रहा है, ठीक है। और जो प्रतिमा प्राप्त हुई है ये भगवान नरसिंह की दुर्लभ प्रतिमा है। देखिए, भगवान नरसिंह कौन है, ध्यान दीजिएगा। एक राजा रहता है हिरण्यकश्यप, जिसका पुत्र रहता है भक्त प्रहलाद, जो कि एक विष्णु भक्त रहता है। लेकिन उसके पिता यानी कि हिरण्यकश्यप को अपने पुत्र की विष्णु भक्ति रास नहीं आती और वो अपने पुत्र के हत्या करने की योजना बनाता है, जिससे क्रोधित होकर के भगवान विष्णु एक अवतार धारण करते हैं जो रहता है नरसिंह अवतार। नरसिंह अवतार यानी कि सिर रहता है आपके सिंह का, और जो नीचे जो आपका शरीर रहता है वो रहता है मानव शरीर। तो नरसिंह अवतार धारण करके हिरण्यकश्यप का वध कर देते हैं, उसके पेट को चीर देते हैं। ये जो प्रतिमा प्राप्त हुई है ये एक दुर्लभ प्रतिमा है, लाल बलुआ पत्थर से निर्मित एक दुर्लभ प्रतिमा। दुर्लभ प्रतिमा क्यों है? क्योंकि आप भगवान नरसिंह यानी कि भगवान विष्णु का जो अवतार है नरसिंह अवतार, कहीं पर भी आप, अगर आप इनका फोटो देखे होंगे तो ये हमेशा क्रोधित अवस्था में इनकी फोटो आपको नजर आई होगी।
ये जो आपकी प्रतिमा प्राप्त हुई है दुर्लभ प्रतिमा है, क्यों? क्योंकि ये शांत योग मुद्रा में बैठे हुए हैं, ठीक है। भगवान नरसिंह की जो कहीं पे भी अगर मूर्तियां मिली हो या कहीं पर भी जो है आप उनके फोटो देखे होंगे तो उसमें वो हमेशा क्रोधित अवस्था में आपके हिरण्यकश्यप के पेट को चीरते हुए नजर आते हैं, लेकिन यहां पर शांत योग मुद्राएं बैठे हैं, इसलिए जो है एक दुर्लभ प्रतिमा है। किस स्थान से प्राप्त हुई है? कुम्हारी गांव आरंग रायपुर से, ठीक है। इसका डिटेलिंग देख लीजिए। देखिए ये जो आपकी प्रतिमा प्राप्त हुई है ये कुम्हारी गांव में जो आपका एक तालाब था उसकी खुदाई के दौरान ये प्रतिमा प्राप्त हुई, जिसका टाइम पीरियड लगभग चौथी से पांचवी सदी के आसपास, यानी कि अब से आज से लगभग 1700 साल पुराना इसका टाइम पीरियड बताया जा रहा है। लाल बलुआ पत्थर से निर्मित प्रतिमा है। इसके इस आपके मूर्ति के साथ साथ कुछ मिट्टी के बर्तन भी प्राप्त हुए हैं। ये मिट्टी के बर्तन गुप्तकालीन पात्र परंपरा, यानी कि गुप्त काल में जिस शैली में जो बर्तन बने होते थे उस शैली में निर्मित ये बर्तन है, ये भी प्राप्त हुए हैं। इन सारे पुरातात्विक साक्ष्य को महंत घासीदास संग्रहालय रायपुर में संरक्षित रखा गया है। इसे जो है आपका इस इसे नरसिंह प्रतिमा या शांत नरसिंह की प्रतिमा भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि देखिए आपके योग मुद्रा में बैठे हुए, काफी शांत अवस्था में बैठे हुए, ये एक दुर्लभ प्रतिमा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रदेश का प्रसिद्ध फागुन मंडाई मेला किस जिले में आयोजित होता है? डायरेक्ट प्रश्न पूछता है, ठीक है। इसमें यार डिटेलिंग करने की कोई करने की कोई जरूरत नहीं है। डायरेक्ट प्रश्न आता है कि प्रदेश का आपका फागुन मंडाई मेला किस जिले में आयोजित होता है? कोंडागांव, दंतेवाड़ा, बस्तर और आपका सुकमा। देखिए यहां पर ध्यान दीजिएगा क्या पूछ रहा है। फागुन, फागुन हमारे हिंदी कैलेंडर में जो महीनों के नाम रहते हैं, जैसे कि चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, कुवार, कार्तिक, अघन, पौष, माघ, फागुन, ठीक है। यानी कि जो आपका होली आता है ये फागुन के महीने में आता है। तो ये जो आपका फागुन मंडाई मेले का आयोजन, फा, फागुन में जो आपके मंडाई मेले का आयोजन, प्रसिद्ध मंडाई मेले का आयोजन किस जिले में होता है? तो ध्यान दीजिएगा दंतेवाड़ा में। देखिए आप नेट में सर्च करेंगे तो कुछ जगह पे आपको कोंडागांव भी मिलेगा, लेकिन जो प्रसिद्ध, जो स्पेशली आपके फागुन मंडाई के लिए जाना जाता है वो है आपका दंतेवाड़ा का, दंतेवाड़ा का फागुन मंडाई महोत्सव, ठीक है। यहां पर जो है आपका दंतेवाड़ा में जो आपका एक मैदान है वहां पर त्रिशूल की स्थापना करके फिर यहां पर मे, आपका मेला भरता है। ज्यादा डिटेलिंग नहीं करना, आपको सिर्फ टू द पॉइंट याद रखना है कि फागुन मंडाई मेला किस जिले का प्रसिद्ध है, तो वो है आपके दंतेवाड़ा जिले का, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा कथन आधारित प्रश्न इसे मैं बनाने की कोशिश किया गया है। देखिए कई लोग के कमेंट आ रहे थे कि ऑब्जेक्टिव को लास्ट में कराया जाए। ऑब्जेक्टिव में केवल ऐसे ही क्वेश्चन डाल रहा हूं जो आपको डेली बेसिस में न्यूज़पेपर में हेडलाइन में देखने के लिए मिलता है, ठीक है। बाकी डिटेलिंग में तो मैं आपको डीप में जाकर के आपको पूरा कवर करा दूंगा, लेकिन आप लोग का भी जिम्मेदारी बनता है कि न्यूज़पेपर जो हेडलाइन आता है ना, उस हेडलाइन को एटलीस्ट एक बार पढ़ करके रखा कीजिए। इस कारण से देखिए बिना पढ़े तो कोई भी ऑब्जेक्टिव सॉल्व नहीं होता, लेकिन कम से कम बेसिक चीजें सॉल्व होनी चाहिए और बेसिक चीजों को लेकर के ही मैं क्वेश्चन बनाया हूं। यहाँ पे कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन लेकर के उठा करके बनाया नहीं हूं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजिम माघी पुन्नी मेले के संदर्भ में सही नहीं है? सबसे पहले तो क्वेश्चन पढ़ने का आदत डालिएगा कि सही पूछ रहा है कि आपका सही नहीं है पूछ रहा है, यानी कि सत्य कथन पूछ रहा है या असत्य कथन पूछ रहा है। तो यहां क्या पूछा, सही नहीं है। देखिए ध्यान दीजिएगा, इस मेले का आयोजन प्रतिवर्ष गरियाबंद जिले में होता है, यानी कि ये जो आपका, आप देखिए पहला बात तो ये राजिम, राजिम किस जिले में है, ये मौजूद है आपका गरियाबंद में, ठीक, तो ये आपका कथन सही होगा। सेकंड बोल रहा है कि यह मेला माघ माह की पूर्णिमा से लेकर के रामनवमी तक होता है, ठीक है, आगे हम देखेंगे, डिटेलिंग करेंगे। इस मेले का आयोजन प्रतिवर्ष होता है जो कि माघ पूर्णिमा से लेकर के आपके महाशिवरात्रि तक, महाशिवरात्रि तक इस मेले का आयोजन होता है। तो सेकंड कथन हुआ आपका गलत। तीसरा, इस वर्ष यह मेला आपके 20 फरवरी से लेकर के आपका 1 मार्च तक आयोजित होगा। अब देखिए यहां पर डेट में फंसा दिया, जिसको डेट याद रहेगा वो उसका ये क्वेश्चन करेक्ट होगा, जिसको डेट याद नहीं उसका ये क्वेश्चन गलत। तो ध्यान दीजिएगा ये कथन होगा आपका गलत, क्योंकि ये मेले का आयोजन आपके 16 फरवरी से चालू हुआ है जो कि चलेगा आपके महाशिवरात्रि यानी कि 1 मार्च तक। और चौथा है त्रिवेणी संगम पर स्नान हेतु 3 तिथियां निर्धारित की गई है। जी हां, 3 तिथियां निर्धारित की गई है। एक है आपका माघ पूर्णिमा और सबसे लास्ट डेट है आपका महाशिवरात्रि और बीच में आता है आपका जानकी जयंती। तो 3 डेट जो है ये शाही स्नान के लिए यानी कि त्रिवेणी संगम में स्नान के लिए निर्धारित किया गया है। तो कौन सा कथन आपका सही नहीं है पूछ रहा है, तो ध्यान दीजिएगा ब और स आपका सही नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन होगा आपका, ऑप्शन बी। ठीक, देखिए डिटेलिंग देख लीजिए। राजिम माघी पुन्नी मेला जिसके आयोजन की तिथि है आपका 16 फरवरी से लेकर के 1 मार्च। 16 फरवरी, ये 16 फरवरी के रोज जो है आपका माघ पूर्णिमा था, ठीक, माघ पूर्णिमा से ये चालू हुआ है और माघ पूर्णिमा से चालू होकर के ये चल रहा है आपके महाशिवरात्रि तक यानी कि 1 मार्च। ठीक, आज ये वीडियो आपका 1 मार्च को आ रहा है, तो आज के दिन जो है ये आपका आखिरी दिन है यानी कि इस मेले का। देखिए आयोजन का जो दिन है ये माघ पूर्णिमा से महाशिवरात्रि तक होता है। इसका शुभारंभ, इस मा, इस माघी पुन्नी मेले का जो शुभारंभ है ये किया गया था आपके चरणदास महंत के द्वारा, जो कि हमारे प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष वर्तमान में। आयोजन स्थल है आपका महानदी, पैरी और सोंढू, सोंढूर का जो आपका तट है, जो उनका त्रिवेणी संगम है वहां पर। देखिए पिछले साल न्यूज में आया था कि इसका स्थान परिवर्तित किया जाएगा, लेकिन जो परिवर्तित स्थान यानी कि पैरी नदी के तट पर एक चौवन एकड़ के आसपास की भूमि निर्धारित की गई थी, लेकिन वो भूमि अभी तक विकसित नहीं हुई पूरी तरीके से। इस कारण से इस साल भी इस मेले का आयोजन पुराने स्थान पर ही हुआ है, यानी कि आपका महानदी, पैरी और सोंढूर नदी के तट पर। ठीक, ध्यान दीजिएगा यहां पे जो आपका शाही स्नान की जो तिथि है, तीन तिथि निर्धारित की गई है, एक स्टार्टिंग डेट और एक लास्ट डेट, यानी कि माघ पूर्णिमा के दिन 16 फरवरी, महाशिवरात्रि के दिन 1 मार्च, और बीच में है आपका जानकी जयंती। जानकी जयंती यानी कि माता सीता, जानकी जयंती क्या जो है आपका 23 फरवरी, ये तीन डेट जो है शाही स्नान के लिए निर्धारित किया गया था। इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध गायक एवं संगीतकार बप्पी लहरी ने प्रदेश के किस एक छत्तीसगढ़ी फिल्म में संगीत दिया था? बप्पी लहरी जी जिनका हाल ही में निधन हुआ, 16 फरवरी 2022 को इनका निधन हुआ है, उन्होंने किस छत्तीसगढ़ी फिल्म में अपना संगीत दिया था? ऑप्शन है आपका मोही डारे, बी है बंदना, सी है तुलसी चौरा, डी है संगवारी। देखिए ध्यान दीजिएगा, बप्पी लहरी जी के द्वारा आपका छत्तीसगढ़ी फिल्म संगवारी, जो कि आपके वर्ष 2001-2 के आसपास ये मूवी आई थी, इसमें एक गाना था, अब गाने के बोल क्या है ये मेरे को कहीं नहीं मिला, पूरा यूट्यूब सर्च कर लिया, पूरा नेट सर्च कर लिया, इसका बारे में कहीं पर भी मुझे डिटेलिंग देखने के लिए नहीं मिला। तो ध्यान दीजिएगा, इसमें जो आपका मूवी था आपका संगवारी, इसमें एक गाना था, गाना को गाया था आपका सुनील, सुनील तिवारी के द्वारा आपका एक गाना गाया गया था, और इन्हीं सुनील तिवारी के ही गाने में इन्होंने अपना संगीत दिया था, ठीक है, इन्होंने संगीत दिया था। कौन सी मूवी है, बस मूवी को याद रखिएगा, संगवारी, ठीक है। ज्यादा इसके बारे में डिटेलिंग नहीं मिला, लेकिन हाँ किसी को अगर पता चलेगा कि इस फिल्म के निर्माता कौन थे, निर्देशक कौन थे, किस वर्ष, वर्ष तो चलिए पता है 2001-2 में आपका ये मूवी रिलीज हुआ था, गाने के बोल कौन से थे, तो ये सारा डिटेलिंग अगर किसी को मिलेगा तो वो नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा, उसे नेक्स्ट वीडियो में हम कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके 15वीं शताब्दी की प्राचीन स्मारक बहादुर कलारिन की माची किस जिले में स्थित है? बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हो रहा है। धमतरी, बालोद, कवर्धा, गरियाबंद। देखिए यह है आपके बहादुर कलारिन की माची, जो कि 15वीं शताब्दी के आसपास की एक प्राचीन स्मारक है। एक साल का प्रश्न पूछा गया था कि जो आपके बहादुर कलारिन की जो आपकी प्राचीन, जो आपके बहादुर कलारिन की जो माची है ये क्या है, तो ऑप्शन में उसका आंसर लिया गया था प्राचीन स्मारक, ठीक है। ऑप्शन में आंसर क्या लिया गया था? प्राचीन स्मारक। तो काफी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा, ये मौजूद है आपके बालोद जिले में, बालोद जिले के चिरचारी में, चिरचारी सोरर में स्थित है बहादुर कलारिन की माची, ठीक है। अब थोड़ा सा स्टोरी क्या है इसे ध्यान दीजिएगा। देखिए एक आपकी महिला रहती है जिसका नाम रहता है कलावती, इसे ही आपके कलारिन के नाम से जाना जाता है, जो कि आपके उच्च कोटि के शराब बनाने के लिए काफी प्रसिद्ध रहती है। आसपास के क्षेत्रों में काफी इसका नाम जो है काफी ख्यातिलब्ध होता है। तो ये उच्च कोटि की शराब बनाने के लिए विशेष रूप से जानी जाती है। तो इसकी शराब की तारीफ सुन करके या इसकी शराब की चर्चा सुन करके एक कलचुरी शासक आता है इसके पास शराब पीने के उद्देश्य से, और धीरे इसके पास आता है और वो कलावती यानी कि कलारिन और उस कलचुरी शासक के मध्य प्रेम संबंध स्थापित होता है। और ये जो राजा है इस कलारिन को छोड़ करके वापस अपने राज्य में चला जाता है कि मैं वापस आऊंगा इस वचन के साथ, लेकिन जब ये राजा जाता है तो दोबारा ये कभी लौट करके वापस नहीं आता। कुछ समय पश्चात इस कलारिन को एक पुत्र होता है। पुत्र धीरे धीरे बड़ा होता है और ये अक्सर अपने पिता का नाम पूछता है, लेकिन उसे जो है उसकी माता उसके पिता का नाम कभी भी नहीं बताती। तो आक्रोशवश ये क्या करता है, आसपास के क्षेत्रों के राजाओं के ऊपर आक्रमण करके उन्हें हरा करके वहां की कन्याओं को ला करके कैद कर लेता है और उसे इसी माची के पास जो है आपके जंजीरों से जकड़ करके बांध करके उनसे आपके जाता से जो आपका आटा पिसवाने का काम लेता है, यानी कि उन्हें एक तरीके से प्रताड़ित करता है।
इसकी माता यानी कलारिन के द्वारा बहुत बार अपने पुत्र से आग्रह किया जाता है कि इन सभी को रिहा कर दिया जाए, लेकिन वह नहीं मानता। एक दिन कलारिन क्या करती है, अपने पुत्र के खाने में जहर देकर के उसे मार डालती है। सारी की सारी आपकी राजकुमारियों को वो आजाद करके कुएं में जाकर के आत्महत्या कर लेती है। तो ये स्टोरी है एक, एक शॉर्ट स्टोरी जो मैंने आपको बताया बहादुर कलारिन से संबंधित। एक प्राचीन स्मारक है जो कि मौजूद है आपके बालोद जिले में, बालोद जिले के चिरचारी में, चिरचारी सोरर में मौजूद है ये। देखिए ये है आपका माची, आज भी मौजूद है यहाँ पे ये माची, ठीक है। इसी माची के, माची का मतलब होता है ठिया, एक स्थान, इस स्थान में बैठ करके वो शराब निकालने का कार्य किया करती थी। ये है बहादुर कलारिन की माची। एक साल का प्रश्न था, ये क्या है, ध्यान दीजिएगा, ये एक प्राचीन स्मारक है, ठीक है, स्मारक है, प्राचीन स्मारक जो कि आपके 15वीं सदी के आसपास से ये बना हुआ एक प्राचीन स्मारक है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके राज्य सरकार के द्वारा वनोपज महुआ फूल का संग्रहण किस समर्थन मूल्य पर किया जाता है। देखिए अब ये क्वेश्चन आया क्यों, इसे थोड़ा ध्यान समझिएगा। अभी हाल ही में प्रदेश का, देखिए हमारे प्रदेश सरकार जो है वर्तमान में लगभग आपके 61 प्रकार के लघु वनोपजों का संग्रहण करती है आपके न्यूनतम समर्थन मूल्य पर, ठीक है। पहले यह आंकड़ा आपका 52 था, 52 के बाद आपके 9 और जुड़े जो आपके लघु वनोपज और जोड़े गए, और वर्तमान में प्रदेश सरकार के द्वारा कुल 61 प्रकार के लघु वनोपजों का संग्रहण किया जा रहा है, ठीक। अब ये महुआ फूल चर्चा में क्यों आया, क्योंकि एक बहुत बड़ी क्वांटिटी में हमारे प्रदेश से ये महुआ फूल एक्सपोर्ट हुआ है आपके ब्रिटेन के लिए, ब्रिटेन के साथ साथ अन्य देशों में भी ये एक्सपोर्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये इसलिए चर्चा बना हुआ है। इसका उपयोग जो है मदिरा के लिए और साथ ही साथ जो है औषधि रूप से भी, औषधि सैनिटाइजर बनाने के लिए बहुत से प्रकार में जो है आपके इस महुआ फूल जो है उपयोग में आता है। देखिए ये है आपका महुआ फूल, ठीक, ये महुआ फूल का यहाँ पे फोटो दिया गया है। ये महुआ फूल ध्यान दीजिएगा, महुआ फूल की खरीदी प्रदेश सरकार, ध्यान दीजिए, 30 रुपए प्रति क्विंटल की दर से, 33 रुपए प्रति क्विंटल की दर से, 52 रुपए प्रति क्विंटल की दर से और 94 रुपए। तो आंसर क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर है आपका 33 रुपए प्रति किलो, ठीक है। मैं शायद क्विंटल बोल रहा हूं, गलत है, प्रति किलो है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, किलोग्राम में है ये, इसकी बिक्री जो है किलोग्राम में होती है, मेरे मुंह से शायद गलती से क्विंटल निकल गया, तो ध्यान दीजिएगा। जो पहले जो इसकी खरीदी होती थी ये होती थी 30 रुपए, ठीक है, इसमें जो है 3 रुपए की वृद्धि की गई है। जिन किसी ने भी करंट अफेयर का बुक खरीदा होगा वो इसे करेक्ट कर लीजिएगा, करेक्ट नहीं इसे अपडेट कीजिएगा, क्योंकि पहले 30 रुपए था, अभी हाल ही में इसका रेट बढ़ा दिया गया है और इसका रेट हो गया है आपका 33 रुपए प्रति किलोग्राम। 33 रुपए प्रति किलोग्राम की दर से हमारी प्रदेश सरकार इस आपके महुआ फूल का खरीदी करती है समर्थन मूल्य पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गौठान के उत्पाद का एकीकृत ब्रांड नेम लॉन्च किया। अब ये ब्रांड नेम क्या है, ध्यान दीजिएगा, एक है भुइयां, दूसरा है गौधन, तीसरा है अर्थ और चौथा है आपका छत्तीसगढ़ हर्बल्स। ठीक है, छत्तीसगढ़ हर्बल्स क्या है हम लास्ट में देख चुके हैं, लास्ट क्लास में हमने इसे पढ़ा है। तो देखिए यहां पर बात हो रही है गौठान उत्पाद। गौठान उत्पाद का एकीकृत ब्रांड नेम लॉन्च किया गया है। तो ये क्या है? ये है, इसका आंसर होगा आपका अर्थ। ठीक है, गौठान में जो आपके महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा जो भी आपके प्रोडक्ट बनाए जाएंगे, जो भी उत्पाद बनाया जाएगा, उसकी बिक्री एक ब्रांड के नाम से होगी। उस ब्रांड का नाम है आपका अर्थ। देखिए अभी प्रारंभिक तौर पर इस गौठानों में कार्य करने वाली महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा जैविक गुलाल के साथ साथ पूजन सामग्री, जिसमें चंदन पाउडर, रुई बत्ती, कुमकुम, रोली, हवन आदि सामग्री यहां पर तैयार की जा रही है। इसका एक वेबसाइट भी लॉन्च किया गया है। यहां पर अगर आप देखेंगे इसका वेबसाइट का नाम है आपका W W W dot A R T H earth dot com, ठीक है, अर्थ डॉट सी जी डॉट कॉम है। ठीक है, ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर ये प्रोडक्ट बिक बिक रहे हैं। ठीक है, लॉन्च हो चुका है। ठीक, तो देखिए ध्यान दीजिएगा, ये है आपका इसका लोगो, जो आपका जो प्रोडक्ट जो लॉन्च किया गया है अर्थ। ठीक है, ये अर्थ का आपका लोगो है। महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा आपका इसका, महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा जो भी आपका उत्पाद बनाया जाएगा वो इस ब्रांड नेम से बिकेगा। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, इसके प्रथम चरण में आपके दुर्ग, दुर्ग और आपके रायपुर, दुर्ग और रायपुर के 10 गौठानों को, 10 गौठानों को प्रारंभिक चरण में इसके अंतर्गत शामिल किया गया है। ठीक, दुर्ग और रायपुर के 10 गौठानों को इसके अंतर्गत शामिल किया गया है। महिला स्व सहायता समूहों के द्वारा जो प्रोडक्ट बनाए जाएंगे, प्रारंभिक तौर पर आपके जैविक गुलाल और पूजन की कुछ सामग्री ही बनाई जा रही है, और ये बिकेंगे किस नाम से? ये बिकेंगे आपके अर्थ नाम के ब्रांड से। ठीक है, और ये है आपका लोगो, बस आपको इतना याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल के तर्ज पर नए सत्र में कुल कितने उत्कृष्ट हिंदी माध्यम स्कूल खोले जाएंगे? देखिए ध्यान से समझिएगा, ये जो आपका स्वामी आत्मानंद, ये आपकी जो योजना है स्वामी आत्मानंद सरकारी अंग्रेजी माध्यम स्कूल योजना थी। ठीक है, हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा जो है आपका वर्ष 2020 में इस योजना का प्रारंभ किया गया, जिसके प्रथम चरण में कुल बावन, फिफ्टी टू आपके अंग्रेजी माध्यम स्कूल खोले गए थे। वर्तमान में इस स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल के अंतर्गत कुल 171 अंग्रेजी माध्यम यानी कि इंग्लिश मीडियम स्कूल आपके संचालित है। ठीक, अब इस स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल के तर्ज पर उत्कृष्ट हिंदी माध्यम स्कूल खोला जा रहा है। ठीक है, स्वामी आत्मानंद क्या जो आपका ये जो योजना है इसके अंतर्गत इंग्लिश मीडियम के स्कूल आपके संचालित है, लेकिन अब इसी के तर्ज पर उत्कृष्ट हिंदी मीडियम स्कूल खोले जाएंगे। ठीक है, कैबिनेट के द्वारा इसकी मंजूरी दी गई है, तो उसकी संख्या क्या होगी, 30, 32, 35 या 37। तो ध्यान दीजिएगा 32 डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा और ऐसा क्वेश्चन व्यापम उठाता है। ठीक है, स्वामी आत्मानंद जो आपके जो ये स्वामी आत्मानंद स्कूल योजना है, ये अंग्रेजी माध्यम के स्कूल खोले जाते हैं, लेकिन अब उसी के तर्ज पर आपका उत्कृष्ट हिंदी माध्यम स्कूल खोला जाएगा आपके इस शैक्षणिक सत्र 2022-23 से। ठीक है, 2022-23 से खोले जाएंगे। प्रारंभिक स्तर पर आपके टोटल 32 उत्कृष्ट हिंदी मीडियम स्कूल खोले जाएंगे। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, आपका फाइव पांचवें नंबर का ये सर्वे है कि आंकड़े के अनुसार 2020-21 में छत्तीसगढ़ में शिशु मृत्यु दर कितनी है। ऐसा क्वेश्चन अब बहुत डिस्टर्ब करेगा, क्योंकि पीएससी ने जो है इस बार अगर आप देखे होंगे तो छत्तीसगढ़ का प्रजनन दर पूछा था। ठीक है, छत्तीसगढ़ के प्रजनन दर से संबंधित क्वेश्चन आए थे, तो थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चन पर हमको ध्यान देना है। तो देखिए यहां पर पूछ क्या रहा है, पहले तो ये ध्यान दीजिएगा, यहां पर पूछ रहा है शिशु मृत्यु दर। ठीक, एक होता है आपका नवजात, नवजात और एक होता है आपका शिशु। ठीक है, शिशु नवजात जिसके अंतर्गत जीरो से लेकर के तीन माह आयु वर्ग के बच्चे इसमें शामिल होते हैं, और शिशु के अंतर्गत तीन माह से लेकर के आपके एक वर्ष तक के बच्चों को शिशु कहा जाता है। इसके ऊपर का जो एज ग्रुप रहता है वो रहता है आपके एक से लेकर के पांच वर्ष आयु वर्ग का। ठीक है, आगे देखेंगे हम। तो देखिए शिशु मृत्यु दर पूछ रहा है किस वर्ष के लिए, वर्ष 2020-21 के लिए कितना होगा आपका बत्तीस दशमलव चार प्रति हजार, बयालीस दशमलव एक प्रति हजार, चौवालीस दशमलव तीन प्रति हजार या पचास दशमलव चार प्रति हजार। शिशु मृत्यु दर का मतलब क्या होता है, प्रति हजार जन्म शिशुओं में से जीवित शिशुओं की संख्या, ये आपके शिशु मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, तो ध्यान दीजिए इसका आंसर होगा आपका चौवालीस दशमलव तीन प्रति हजार, क्योंकि ये जो आपका आपका आंकड़ा पूछ रहा है इसे अपडेट कीजिएगा। देखिए यहां पे एक टेबल दिया गया है आपका नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। ठीक, यहां पे मृत्यु दर दिया गया है नवजात, नवजात जिसमें जीरो से लेकर के तीन माह तक के बच्चे आएंगे, उसके शिशु जिसमें तीन से तीन माह से लेकर के आपका एक वर्ष तक के बच्चों को काउंट किया जाता है, और आपके जो बाकी बचे हुए यानी कि पांच साल तक के बच्चों का जो है ये डाटा दिया गया है। तो देखिए ये जो है इससे पहले जो रिपोर्ट आया था वो था आपके 2015-16, अभी आया है आपका लेटेस्ट रिपोर्ट। तो ध्यान दीजिएगा प्रदेश में जो आपके नवजात, देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया था ये क्या था, शिशु मृत्यु दर, अभी बात हो रही है आपके नवजात की। प्रदेश में जो नवजात मृत्यु दर है वो है आपके बत्तीस दशमलव चार प्रति हजार, शिशु मृत्यु दर है चौवालीस दशमलव तीन प्रति हजार, जबकि पांच साल तक के बच्चों का जो मृत्यु दर है वो है आपके पचास दशमलव चार प्रति हजार। ठीक है, प्रति हजार में काउंट हो रहा है। ये 2015 के आंकड़े को याद याद नहीं रखना है, लेकिन ध्यान दीजिएगा अगर आप ये जितने भी आंकड़े देखेंगे तो इस बार के आपके नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में ये सभी आंकड़ों में कमी दर्ज की गई है। ठीक है, नवजात मृत्यु दर हो या शिशु मृत्यु दर हो या आपके पांच साल तक के बच्चों का मृत्यु दर हो, सभी में कमी दर्ज की गई है। साथ ही साथ जो आपके संस्थागत प्रसव में वृद्धि दर्ज की गई है। संस्थागत प्रसव का मतलब जो आपके जो प्रसव के दौरान माता और शिशु दोनों का जो आपका कंडीशन रहता है काफी क्रिटिकल रहता है। काफी समय तो कंडीशन ऐसा हो जाता है कि बच्चों को जन्म बच्चों को जन्म देने के दौरान या तो मां की मृत्यु हो जाती है या तो शिशु की मृत्यु हो जाती है। उसका मेन रीजन क्या रहता है, आपके संस्थागत प्रसव संस्थागत प्रसव के स्थान पर घरों घरों में प्रसव, यानी कि जो महिला जो है घरों में ही डिलीवरी कराना पसंद करती है, वो किसी हॉस्पिटलों में नहीं जाती। लेकिन अब जो है आजकल की महिलाएं जागरूक हो रही है, वो हॉस्पिटल की ओर रुख कर रही है। तो ये जो आपका संस्थागत प्रसव का मतलब क्या है, हॉस्पिटलों में होने वाली डिलीवरी। तो अभी जो इस साल का जो आपका रिपोर्ट आया है उसमें हमारे प्रदेश में जो आपका संस्थागत प्रसव है वो है आपका 85.7%। बाकी आप 2015-16 के आंकड़े याद रख सकते हो, याद रख याद रख लीजिएगा। बाकी ये आपके कंपैरिजन के लिए से बताया गया है। ध्यान देंगे तो जो पिछला रिपोर्ट आया था इस सारे रिपोर्ट में मृत्यु दर में कमी दर्ज की गई, जबकि संस्थागत प्रसव प्रसव में आपकी वृद्धि दर्ज हुई है। ठीक है, अब थोड़ा नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट देखिए, दुर्लभ गिद्ध प्रजाति इजिप्शियन वल्चर को संरक्षित करने के लिए किस स्थान को चिन्हित किया गया है, किस क्षेत्र को चिन्हित किया गया है? ए है आपका जामुल ढोर क्षेत्र, बी है कुआकोंडा गमपुर क्षेत्र, सी है छुरा फिंगेश्वर क्षेत्र, डी है उपरोक्त सभी। तो देखिए यहां पर एक आपका गिद्ध की प्रजाति का नाम का उल्लेख है जो है आपके इजिप्शियन वल्चर। हमारे भारत में गिद्ध की आपकी कुल गिद्ध की कुल नौ प्रजातियां पाई जाती है। उन नौ प्रजातियों में से एक है आपके इजिप्शियन वल्चर, ठीक है, जो कि गिद्ध की दुर्लभ प्रजाति है। गिद्ध जो कि एक मांसभक्षी पक्षी है, ठीक। ये जो आपका इजिप्शियन वल्चर है, इसके इसकी पहचान क्या है? इसकी पहचान यानी कि जो इसके जो पंख है, पंख इसके सफेद कलर के रहते हैं, जबकि इसके गर्दन के जो नीचे का कलर रहता है ये रहता है आपका नारंगी, ठीक। ये आपके इजिप्शियन वल्चर गिद्ध की पहचान है। भारतीय साहित्यों में इस इजिप्शियन वल्चर गिद्ध का उल्लेख मिलता है। इसका जो नाम है भारतीय साहित्यों में वो है आपका शकुंत। शकुंत नाम के गिद्ध से जो है इसका वर्णन मिलता है, और ये शकुंत और कोई नहीं, ये है आपका इजिप्शियन वल्चर। कहानी थोड़ा सा, स्टोरी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। एक ऋषि रहते हैं जिनका नाम रहता है कण्व ऋषि। कण्व ऋषि जिन्हें इस शकुंत नामक गिद्ध के जंगलों में एक छोटी सी बालिका मिलती है, उस बालिका का नाम रखते हैं वो शकुंतला। शकुंतला शकुंतला नाम नाम क्यों रखते हैं? क्योंकि वो शकुंत के जंगलों में मिलती है, ठीक है, शकुंत के जंग, जंगलों में मिलती है। और ये शकुंतला और कोई नहीं, आपके अभिज्ञान शकुंतलम की ही एक पात्र है, ठीक है। अभिज्ञान शकुंतलम एक रचना है जिसकी पात्र है आपके शकुंतला। शकुंतला कौन है? देखिए शकुंतला का एक पुत्र रहता है जिसका नाम रहता है भरत, और उसी भरत के ही नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा। तो थोड़ा सा स्टोरी एक लिंक करके रखिएगा।
तो ध्यान दीजिए, दुर्लभ गिद्ध की एक प्रजाति है जिसका नाम है इजिप्शियन वल्चर। इसका इसका जो है भारतीय साहित्य में इसका नाम मिलता है शकुंत। इसकी पहचान है कि इसके जो पंख है ये सफेद रंग के रहते हैं, गर्दन के नीचे नारंगी कलर रहता है। इसके लिए जो संरक्षण क्षेत्र घोषित किया जा गया है वो है आपके जामुल ढौर क्षेत्र। जामुल ढौर क्षेत्र जो कि दुर्ग जिले के अंतर्गत है, ठीक है। क्षेत्र विकसित किया जा रहा है। इसका जो प्राकृतिक रहवास है ये मुख्य रूप से पीपल के वृक्ष में रहते हैं, ठीक है, मुख्य रूप से पीपल के वृक्ष में रहते हैं। तो दुर्ग में ये जो आपका क्षेत्र जो चिन्हित किया गया है यहां पे बहुतायत में आपके पीपल के वृक्ष उगाए जाएंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में चर्चा में रहा मांदरकोटा गुफा किस जिले में स्थित है? A Raigarh, B Surguja, C Kanker, D Bastar. देखिए जो मांदरकोटा गुफा है यह हाल ही में काफी चर्चा में रहा। वैसे तो इसकी खोज आपके वर्ष 1948 में एक स्थानीय ग्रामीण जिसका नाम है आपका लखमा लखमा सोढ़ी, लखमा सोढ़ी एक स्थानीय ग्रामीण रहता है जिसके द्वारा इसकी इस गुफा की खोज वर्ष 1948 में ही कर दी गई थी। लेकिन ये जो गुफा है ये काफी गहरा और काफी अंधकार वाला गुफा है। लगभग जो है आपके 60 मीटर के आसपास ये गुफा गहरा है और अंधकार में हो, अंधकार होने के कारण, यानी कि लगभग 60 मीटर की गहराई होने के कारण और काफी अंधेरा होने के कारण आज तक यहाँ पे जो है ग्रामीण जाने से हिचकिचाते थे, क्योंकि एक आपका गुफा है जहां नीचे दूर तक देखने पर अंधेरा नजर आ रहा है, अंदर उस गुफा में कोई जंगली जानवर हो या कुछ हो, इसलिए ग्रामीण वहां पर जाने से कतराते थे। यहां पर रहने वाले कुछ स्थानीय लड़कों को इसकी जानकारी मिली, जिसके बाद जो है वो इस इस गुफा के अंदर जाने का इन्होंने साहस दिखाया और वहां पे जाकर के उन्होंने कुछ फोटो शूट किया। और जैसे ये फोटो आपके सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, उसके बाद इस मांदरकोटा गुफा में पर्यटकों की लाइन लग गई। तो ये काफी चर्चा में रहा इस बार ये जो है आपका मांदरकोटा गुफा, मांदरकोटा गुफा जो कि सिमिलर है आपके कुटुंब सर, कुटुंब सर की गुफा से। कुटुंब सर की गुफा जहां पर आपके लटकते हुए चूने पत्थर जो कि सूख करके आपके एक आकृति बनाते हैं, उसी प्रकार से आकृतियां मौजूद है इस मांदरकोटा गुफा में, ठीक। तो ये जो मांदरकोटा गुफा है ये मौजूद है आपके बस्तर में, ठीक है। बस्तर, बस्तर के आपके नेगनार, नेगनार, नेगनार नामक स्थान पर मौजूद है आपका मांदरकोटा गुफा, ठीक। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। यहां पर जो है आपके स्थानीय ग्रामीणों ने एक स्थानीय देवता की भी स्थापना करके रखी है और इसकी पूजा कर रहे हैं। तो मांदरकोटा गुफा किस जिले में स्थित है पूछा जाए तो इसका डायरेक्ट आंसर याद रखिएगा, कहां पर स्थित है, यह मौजूद है आपका बस्तर जिले में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के कैबिनेट या राज्य शासन के द्वारा शैक्षणिक सत्र 2022-23 में 2022-23 में 5 से 6 वर्ष के बच्चों के लिए कुल कितने स्थानों पर बाल बाड़ियां शुरू करने का निर्णय लिया गया है? 5438, 6536, 7912 या 8357। अब देखिए बालवाड़िया होती क्या है? बालवाड़िया कुछ नहीं, सिमिलर होता है आपके आंगनवाड़ी के। अगर हम इसको मॉडर्न तरीके से अगर बात करें तो ये होता है किंडरगार्टन स्कूल, ठीक है। जो आपके स्कूल के स्कूल केजी वन केजी टू से पहले जो आपका बच्चों को भेजा जाता है किंडरगार्टन में, तो वही किंडरगार्टन को ही आपका कहा गया है बालबाड़िया।
बालवाड़िया, जिसमें आपके पांच से छह वर्ष तक के बच्चों के लिए ये बालवाड़िया होगी। हमारे प्रदेश में आपके कुल 6536 बालवाड़िया खोली जाएगी इस शैक्षणिक क्षेत्र 2022-23 में। इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आंकड़ा आपको याद रखना है कि 6536 बालवाड़ियां खोली जाएगी। बालवाड़िया क्या है? एक किंडरगार्टन है। जिस प्रकार से आपके आंगनबाड़ी होते हैं, आंगनबाड़ी में तो काफी छोटे बच्चों को भेजा जाता है। जैसे कि स्कूल है, स्कूल आपका शुरू होता है केजी वन, केजी टू, फिर आपका class one, class two, class three. लेकिन केजी वन, केजी टू से पहले आता है आपका किंडरगार्टन। उसी किंडरगार्टन को कहा गया है आपका बालवाड़ी। तो इस शैक्षणिक सत्र में कुल 6536 बालवाड़ियां खोले जाने की आपका मंजूरी दी गई है छत्तीसगढ़ कैबिनेट के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, राज्य सरकार के द्वारा वित्तीय वर्ष 2022-23 में कुल कितने जिलों में मार्च मार्च 2022 से राशन कार्डधारी परिवारों को फोर्टिफाइड चावल वितरित किया जाएगा? तीन जिले, सात जिले, नौ जिले, बारह जिले। तो देखिए अब ये फोर्टिफाइड चावल होता क्या है, थोड़ा ध्यान समझ लीजिएगा। देखिए जो फोर्टिफाइड चावल है ये आपके मार्च 2022 से इसका वितरण प्रारंभ किया जाएगा। ये एक प्रकार का पोषण युक्त चावल होता है, ठीक है। पोषण युक्त चावल जिसमें iron, zinc, folic acid, vitamin A, vitamin B B one, vitamin B twelve जैसे पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में मौजूद होंगे। अब सरकार इसे ला क्यों रही है, ये चावल के वितरण की योजना क्यों ला रही है? जैसे कि आप सभी को पता, पता होगा कि हमारा प्रदेश में जो है आपके कुपोषण और एनीमिया जो है इसका परसेंटेज थोड़ा ज्यादा है, ठीक है। तो इस समस्याओं पर नियंत्रण पाने के लिए प्रदेश सरकार फोर्टिफाइड चावल का जो है वितरण, फोर्टिफाइड चावल वितरण योजना लाई है। देखिए हम इसमें इसका जो है आपका विस्तार टोटल 12 जिलों में किया जाएगा। 12 जिले में से जो है आपके 10 आकांक्षी जिले हैं। 10 आकांक्षी जिले यानी कि 7 जिले आपके बस्तर संभाग के, यानी कि आपका कांकेर हो गया, कोंडागांव हो गया, बस्तर, सुकमा, दंतेवाड़ा, बीजापुर, नारायणपुर, उसके अलावा कोरबा, राजनांदगांव, महासमुंद। तो टोटल आपके 10 आकांक्षी जिले और दो है आपका हाई बर्डन जिले, नाम दिया गया हाई बर्डन। कौन कौन से है? एक है आपका कबीरधाम और दूसरा है आपका रायगढ़। रायगढ़ और आपका कबीरधाम को शामिल किया गया है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा टोटल 12 जिले। और इसके साथ साथ थोड़ा यह भी याद रखिएगा कि ये जो आपका फोर्टिफाइड चावल वितरण योजना है, वैसे तो ये आपका नवंबर एक नवंबर 2020 से 2020 से एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर आपके कोंडागांव जिले में ऑलरेडी प्रारंभ कर दिया गया था, ठीक है। एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रारंभ किया गया था, इसका विस्तार किया जा रहा है अब 12 जिलों में। कौन कौन से? 10 आकांक्षी जिले, 10 आकांक्षी जिले कौन कौन से हैं? 7 जिले आपके बस्तर संभाग के, उसके अलावा कोरबा, राजनांदगांव, महासमुंद और 2 जिले हैं आपके कबीरधाम और रायगढ़, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ का सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक माता मावली मेले का आयोजन किस जिले में किया जाता है? A Bastar, B Dantewada, C Kondagaon और डी है आपका नारायणपुर। देखिए जो आपका माता मावली है, माता मावली आपके दंतेश्वरी माता का ही एक प्रतिरूप है, ठीक है। दंतेश्वरी माता का ही एक प्रतिरूप, एक प्रतिरूप है।
इसका सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक माता मावली मेले का आयोजन ये होता है आपके नारायणपुर जिले में। सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन है, डायरेक्ट पूछा जाएगा। ये जो आपका मेला है ये नारायणपुर में होता है। देखिए एक आपका रस्म होता है बस्तर दशहरा के दौरान आपका मावली परघाव, ठीक है, तो इसको इससे रिलेट करते हुए आप बस्तर या दंतेवाड़ा मत लगाइएगा। ये जो आपका ऐतिहासिक सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक माता मावली का जो मेला है इसका आयोजन होता है आपके नारायणपुर जिले में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, काफी प्रसिद्ध मेला है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी मेले का आयोजन मेडाराम में हुआ, यह किस जिले में स्थित है? A Chhattisgarh, B Telangana, C Andhra Pradesh और डी है आपका उड़ीसा। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका मेडाराम नामक जो एक स्थान है ये मौजूद है आपके तेलंगाना में, जहां पर हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी मेले का आयोजन हुआ। ठीक, तेलंगाना में स्थित है। अब ये मेला है क्या, इसका थोड़ा डिटेलिंग देख लीजिए। देखिए इस मेले का आयोजन होता है आपके माघ पूर्णिमा के दिन, ठीक है, माघ पूर्णिमा जो कि था आपके 16 फरवरी को, ठीक, माघ पूर्णिमा के दिन प्रत्येक दो साल में एक बार इस मेले का आयोजन होता है। दो साल में एक बार का मतलब इससे पहले मेले का आयोजन हुआ था आपके 2020 में, इसके दो साल बाद यानी कि 2022 में अभी इस मेले का आयोजन हो रहा है। ये जो मेडाराम नामक जो आपका गांव है ये मौजूद है आपके तेलंगाना के मुलुगु जिले में। ये जो आपका जो मेला है ये मुख्य रूप से कोया आदिवासियों के द्वारा ये मेला का आयोजन किया जाता है। ये जो आपके कोया जो आदिवासी है इनका जो निवास है ये प्रदेश के तेलंगाना से लगी हुई सीमावर्ती जिले में ये जनजाति हमारे प्रदेश में निवास करती है। कोया जनजाति जो है, कोया जनजाति आपके छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र के कुछ क्षेत्रों में निवास करती है। तो तेलंगाना के यहां पर स्थित है आपका ये आपका मेडाराम नामक गांव, और यहां पर इस सीमावर्ती क्षेत्र से लगे हुए आपके महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की ये कोया जनजाति इस मेले में शामिल होती है। ठीक है, शुरुआती तौर में तो केवल आपकी कोया जनजाति शामिल होती थी, अब वर्तमान में यहां पे हर प्रकार के आपकी जनजातियां इस मेले में शामिल होती है। देखिए ये जो आपका ये जो मेला है इसे सम इसे जो है आपका समक्का सरलम्मा मेले के नाम से भी जा, जाना जाता है। देखिए समक्का सरलम्मा ये आपकी देवी है। यहां पर देखिए, यहां पे जो आपका प्रतिरूप है, एक आपका प्रतिरूप स्थापित किया जाता है और इसे ही नाम दिया गया है आपका समक्का सरलम्मा देवी। देखिए ये एक स्टोरी है जहां पर आपका एक महिला रहती है, एक आपकी देवी, देवी का स्वरूप इन्हें माना गया है आपका समक्का, और उसकी पुत्री रहती है आपका सरलम्मा, जो कि आपके काकतीय शासकों से, क्योंकि आपका जो तेलंगाना वाला क्षेत्र है ये काकतीय शासकों से संबंधित है, काकतीय शासकों से ये संघर्ष करती है आपके मेडाराम क्षेत्र को लेकर के। ठीक है, इस कारण से यहां के आदिवासियों के लिए काफी पूजनीय है सर समक्का और सरलम्मा देवी। ठीक, यहां पर जो है आपका बंगारम या आपका बांगरम या बेल्लम, यानी कि जो आपकी जो देवी है इसे गुड़ का भोग अर्पित किया जाता है। और यहीं पर जो है इस मेले के दौरान जमपन्ना वग्गू गोदावरी की एक सहायक नदी है जिसमें स्नान करने की परंपरा है इस मेले के दौरान। ये जो आपका जमपंगा जो वग्गू है ये आपके इसी समक्का का ही एक पुत्र था, ठीक है। तो ये आदिवासियों का विश्व का सबसे बड़ा आदिवासी का जो मेला है ये भरता है आपके तेलंगाना के मेडाराम गांव में, ठीक। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में राज्य कैबिनेट ने औद्योगिक नीति 2019-24, हमारे प्रदेश की जो आपकी वर्तमान जो आपकी औद्योगिक नीति है ये आपके 2019 से लेकर के 2024 तक लागू है, पांचवें नंबर की औद्योगिक नीति है, ठीक है, के अंतर्गत किस क्षेत्र के उद्योग को बढ़ावा देने के लिए विशेष प्रोत्साहन देने का निर्णय लिया गया है, ठीक है। तो कौन क्षेत्र के उद्योग है? ए है आपका टेक्सटाइल, बी है ऑटोमोबाइल, सी है प्लास्टिक और डी है आपका फार्मास्यूटिकल, ठीक है। तो कौन सा उद्योग है जिसके लिए विशेष प्रोत्साहन दिए जाने की निर्णय लिया गया है हमारे प्रदेश के कैबिनेट के द्वारा? तो ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर दो होगा, एक है आपका टेक्सटाइल और दो दूसरा है आपका प्लास्टिक। अगर पूछेगा कि पहली बार कौन से उद्योग की स्थापना किए जाने का आपका कैबिनेट ने निर्णय लिया है, तो वो है आपका टेक्सटाइल। टेक्सटाइल का मतलब होता है आपका कपड़ा उद्योग। प्रदेश में पहली बार जो है आपके कपड़ा उद्योग को जो है विशेष प्रोत्साहन और इसके इस, इसके जो है इंडस्ट्री प्रदेश में स्थाप, स्थापित किए जाने का जो है मंजूरी प्रदेश सरकार ने दी है। लेकिन किन दो उद्योगों को विशेष प्रोत्साहन दिए जाने का निर्णय लिया गया है पूछा जाए तो वो है आपके टेक्सटाइल और प्लास्टिक, ठीक है। हाल ही में जो कैबिनेट की बैठक हुई, उस कैबिनेट की बैठक में इस टेक्सटाइल यानी कि कपड़ा उद्योग और प्लास्टिक उद्योग के लिए विशेष प्रोत्साहन विशेष प्रोत्साहन देने का निर्णय लिया गया है। और कौन से क्षेत्र के उद्योग को स्थापित किए जाने की मंजूरी दी गई पूछा जाए तो वो है आपके टेक्सटाइल, ठीक है। ये है आपके टेक्सटाइल इंडस्ट्री। इंपॉर्टेंट थोड़ा याद रखिएगा कि प्रदेश में पहली बार जो है आपके टेक्सटाइल प्लांट लगाने की मंजूरी दी गई है आपके छत्तीसगढ़ कैबिनेट के द्वारा। टेक्सटाइल के साथ साथ प्लास्टिक और टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़े प्लांट को विशेष प्रोत्साहन दिया जाएगा। जो आपके मेसर्स है विटेक प्लास्टिक प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्लास्टिक उत्पाद उद्योग और मेसर्स एसबीटी प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा टेक्सटाइल उद्योग लगाने के लिए विशेष प्रोत्साहन पैकेज निर्धारण के लिए प्रस्ताव को मंजूर किया गया है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कौन सा आपका प्लांट पहली बार स्थापित होगा प्रदेश में, वो है आपका टेक्सटाइल इंडस्ट्री यानी कि कपड़ा उद्योग। और किन दो उद्योगों के लिए विशेष प्रोत्साहन दिया जा रहा है, वो है आपका प्लास्टिक और आपका टेक्सटाइल इंडस्ट्री, ठीक। नेक्स्ट देखिए, देव बलौदा महोत्सव का आयोजन किस दिन किया जाएगा? माघ पूर्णिमा के दिन, महाशिवरात्रि के दिन, जानकी जयंती के दिन या फागुन अमावस्या के दिन? तो ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका देव बलौदा है ये मौजूद है आपके भगवान शिव के मंदिर से संबंधित है, ठीक है। यहाँ पे भगवान शिव का एक मंदिर है, ये है आपका वो मंदिर, ठीक है। तो यहां पर जो है आपकी शिवरात्रि के दिन देव बलौदा महोत्सव का आयोजन होगा, यानी कि 1 मार्च आज के दिन यहां पर आपका मेला भरेगा, देव बलौदा महोत्सव होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो ये जो आपका देव बलौदा है ये कहां पर स्थित है? ये है आपके भिलाई चरौदा में, ठीक है। दुर्ग जिले के भिलाई चरौदा में मौजूद है आपका ये मंदिर, ठीक।
भिलाई चरौदा। नेक्स्ट देखिए, इसका थोड़ा डिटेलिंग देख लीजिए। ये जो आपका देव बलौदा जो है ये आपका शिव मंदिर है, कहां पर स्थित है? भिलाई चरौदा जिला दुर्ग में। ये जो आपका शैली है ये नवरंग मंडप नागर शैली में निर्मित ये मंदिर है। धर्म कौन सा है? भगवान शिव का है, तो शैव धर्म से संबंधित है। ये जो आपका मंदिर का जो टाइम पीरियड है ये आपका तेरहवीं शताब्दी यानी कि कलचुरी कालीन ये मंदिर है, जो कि बलवा पत्थरों से निर्मित गुंबद विहीन, यानी कि हमारे जो मंदिर है उसमें ऊपर तरफ आपकी चोटी या गुंबद होता है, लेकिन यहां पर आपके किसी प्रकार कोई गुंबद नहीं है, गुंबद विहीन मंदिर है। यहाँ पे जो है आपके मंदिर के सामने एक कुंड, एक तालाब है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इस कुंड के अंदर दो कुएं हैं, जिसमें से एक कुआं जो है सीधा पाताल लोक से पाताल लोक में खुलता है, जहां से निरंतर जल की धारा प्रवाहित होती है, और दूसरा कुआं जो है, दूसरा कुआं दूसरे कुएं के अंदर से एक गुप्त सुरंग बना हुआ जो कि आरंग में निकलता है, यानी कि चरोदा से लेकर के आरंग तक वो कुएं की लंबाई, ऐसा कहा जा रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा इसको ध्यान दीजिएगा कि इस बार जो है आपके देव बलौदा महोत्सव का आयोजन, यानी कि देव बलौदा महोत्सव का आयोजन किस दिन होता है, तो वो है आपके महाशिवरात्रि के दिन। ठीक है, एक मार्च को इसका आयोजन होगा। छत्तीसगढ़ राज्य विश्वविद्यालयों की कुलाधिपति किसे माना जाता है? राज्य के गृह मंत्री को, राज्य शिक्षा मंत्री को, राज्य मुख्य सचिव को या राज्यपाल को? देखिए यहां पर बात हो रही है आपके कुलाधिपति की, कुलपति की नहीं। ठीक है, कुलपति विश्वविद्यालय के होते कुलपति, यहां पे कुलपतियों से भी ऊपर यानी कि कुलाधिपति की बात हो रही है। तो हमारे प्रदेश में जितने भी विश्वविद्यालय है उसके उसके कुलाधिपति किन्हें माना जाता है? तो ध्यान दीजिएगा, वो माना जाता है आपके राज्यपाल को। प्रदेश के जितने भी आपके विश्वविद्यालय है उसकी कुलाधिपति कौन है? तो वो है आपकी राज्यपाल। वर्तमान राज्यपाल कौन सी है, कौन है आपके अनुसुईया उइके। ठीक है, थोड़ा सा इसको ध्यान दीजिएगा। अभी काफी चर्चा में रहा ये ये जो है आपकी कुलपतियों की नियुक्ति, क्योंकि काफी मांग उठी कि स्थानीय विश्वविद्यालयों में स्थानीय कुलपतियों की नियुक्ति की जाए। तो इसमें से कुछ कुलपतियों के यहाँ पे नाम दिए गए हैं, सबको हम डिटेलिंग नहीं करते, कुछ इंपॉर्टेंट है ध्यान दीजिएगा। इसको नोट करना चाहेंगे तो उसको थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा, थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके। बाकी इसमें से थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इसमें इसको थोड़ा याद कीजिएगा। अभी जो आपका इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय जो रायपुर है, यहां पर हाल ही में नियुक्ति हुई है डॉक्टर गिरीश चंदेल की। ठीक है, यहां के आपके वर्तमान कुलपति बने हैं और ये जो कुलपति है ये आपके स्थानीय कुलपति है। ठीक है, हमारे छत्तीसगढ़ की कुलपति है, स्थानीय कुलपति है आपके डॉक्टर गिरीश चंदेल। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा नाम याद रखिएगा, बाकी कुलपतियों के नाम आप याद रख सकते हैं। जो खैरागढ़ जो संगीत विश्वविद्यालय है उसके कुलपति कौन है? उनकी कुलपति है आपके मोक्षदा चंद्राकर यानी कि ममता चंद्राकर। वैसे ही आपके कामधेनु विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? डॉक्टर दक्षिणकर नारायण। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, कुछ सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन है जिसको आपको डायरेक्ट याद करना है। पहले नंबर पर है आपके रेनखोल पर्यटन स्थल, काफी चर्चा में रहा। रेनखोल रेनखोल पर्यटन स्थल किस जिले में स्थित है? बस्तर, कोरबा, जांजगीर चांपा या गोरेला पेंड्रा मरवाही।
एक हिली एरिया है, ठीक है, एक हिल स्टेशन टाइप का थोड़ा सा ऊंचाई पहाड़ों पर स्थित एरिया है जिसका नाम है आपका रेनखोल। ये मौजूद है आपके जांजगीर चांपा जिले में। ज्यादा इसमें डिटेलिंग कुछ करना नहीं है, बस लोकेशन याद रखिएगा। एक है आपका कोकरेंग नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? मुड़िया जनजाति, डोला जनजाति, हलवा जनजाति, भुंजिया जनजाति। तो देखिए ये जो आपका कोकरेंग नृत्य है ये आपके मुड़िया, मुड़िया और माड़िया, मुड़िया और आपके माड़िया, इन दोनों जनजाति के द्वारा ये नृत्य किया जाता है, ठीक है। ये जो आपका नृत्य है ये विलुप्ति के कगार पर है। अभी हाल ही में जो आपका माता मावली मेले का जो आयोजन हुआ उसमें विशेष रूप से इस नृत्य की प्रस्तुति दी गई, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसके बारे में ज्यादा जानकारी तो नहीं है कि नृत्य से संबंधित और भी ज्यादा डिटेलिंग नहीं है, लेकिन थोड़ा याद रखिएगा कि ये जो आपका कोकरेंग जो नृत्य है ये मुड़िया और माड़िया दोनों जनजाति के द्वारा किया जाता है। स्पेशली अबूझमाड़ वाले क्षेत्र में ये नृत्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध रामायण कालीन पौराणिक स्थल रामपाल मंदिर किस जिले में स्थित है? यह भी अभी हाल में चर्चा में रहा। बस्तर, दंतेवाड़ा, सुकमा या बीजापुर, ठीक है। तो यह है आपका रामपाल मंदिर जो कि आपके रामायण कालीन एक स्थल है, ये मौजूद है आपके बस्तर में, बस्तर के बकावंड तहसील में मौजूद है। देखिए ये जो आपका जो रामपाल मंदिर है ये एक शिव मंदिर है जिसे बस्तर का रामेश्वरम भी कहा जाता है, ठीक है। रामेश्वरम जो कि रामायण कालीन स्थलों में से सबसे एंड पॉइंट माना जाता है, यानी कि भगवान राम जब भारतीय भूमि को छोड़ करके जब लंका में प्रवेश किए थे तो जो सबसे एंड पॉइंट है वही है आपका रामेश्वरम, ठीक है। यहां पर एक प्रतिमा मौजूद है, शिवलिंग है जो कि अष्टकोणीय शिवलिंग है, अपने आप में विशेष है, ठीक है। आपके जो है इसके टोटल आपके आठ कोने हैं, ठीक। ये तो आपका षटकोण बन रहा है, देख लीजिएगा, टोटल इसके जो है टोटल आठ कोने हैं, अष्टकोणीय शिवलिंग है, ठीक। मान्यता क्या है कि भगवान श्री राम उत्तर से दक्षिण भारत में प्रवेश से पहले उन्होंने छत्तीसगढ़ में रामपाल नाम की जगह में शिवलिंग की स्थापना कर आराधना की थी। जिस प्रकार से भगवान राम भारतीय भूमि को छोड़ करके लंका में गए थे, उसी प्रकार से उन्होंने इस छत्तीसगढ़ यानी कि दंडकारण्य वाले क्षेत्र को छोड़ करके ये प्रवेश किए थे कहां? आपके दक्षिण भारत में, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, अन्य साक्ष्य की अगर हम बात करें तो इस मंदिर के प्रांगण से 1860 ईस्वी की मेड इन लंदन अंकित एक घंटा ही प्राप्त हुआ है। अभी कुछ समय पहले ये घंटा प्राप्त हुआ है। और साथ ही साथ नोट थोड़ा देख लीजिएगा कि दक्षिण में प्रवेश करने से पहले प्रभु श्री राम रामपाल के बाद सुकमा में आपके रामाराम, रामाराम नामक एक और स्थान है, वहां पर भूमि देवी की उन्होंने आराधना की थी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखिए। डायरेक्ट प्रश्न आया कि बस्तर का, बस्तर का रामेश्वरम किसे कहा जाता है, तो वो है आपका रामपाल मंदिर, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।